नमस्कार दोस्तो अगर आप मिथुन चक्रवती के फैन है और आप मिथुन दा की फिल्म देखना चाहते हैं तो यहाँ पर इस वीडियो में बेस्ट आइमडी रेटेड मिथुन चक्रवती की फिल्म में बताने वाला हो जो आपको एक बार जरूर देखनी चाहिए दोस्तो सबसे पहली है दग कस्मिर फाइल्स इसकी आइमडी रेटेंग है 8.6 यहाँ मिथुन चक्रवती अनुपम खैर दर्शन कुमार और अन्य के अभिने में ये फिल्म 1990 में कस्मिरी पंडित समुदाय के दर्द और संगर्ष से इर्द गिर्द गुमती है ये फिल्म एक ये फिल्म बंगाली रहश्यवादी कवी हसन राजा के जिवन पर आधारी थे और इसमें प्रेम अध्यात्म और कलात्मक अभिव्यक्ति की खोज की गई है फिर आती है सुकनो लंका इसकी आइमडी रेटिंग है 8.2 मिथुन और सब्यसाची चक्रवती के अभिने में ये फ के सार को कैद कर सकता है फिर आती है ओ एमजी यानि की ओ माई गॉड इसकी आइमडी रेटिंग है 8.1 ये व्यंग्यात्मक कॉमेडी ड्रामा जहां एक नास्तिक दुकांदार बगवान पर मुकदमा चलाता है जब उसकी दुकान बुकम से नश्ठ हो जाती है इस फिल्में परेश रावल ने बहुत थी बहतरी एक्टिंग की है इसमें अक्षय कुमार और अन्य कलाकार भी मौजुद है फिर आती है द तासकंद फाइल्स इसकी आइमडी रेटिंग है 8.1 नसरुदिन साह और मिथुन चक्रवति के अभिनय में ये एक राजनितिक थ्रीलर है जो बा फिर आती है एक नदीर गल्पो इसकी आइमडी रेटिंग है 8.1 सुंदर बन में स्तापीत एक मार्मिक कथा जहां एक स्कुल शिक्षक जीवन प्रेम और अस्तीत्व की कठोर सच्चाईयों से मिलाता है फिर आती है पहला मांसुन दिवस इसकी आइमडी रेटिंग है 7.8 मा खोज करता है फिर आती है अन्याय अभीचार इसकी आइमडी रेटिंग है 8.2 मिथुन चक्रवती और रोजीना के अभिने में ये एक अपराद थ्रिलर है जहां एक पुलिस अधिकारी एक के बाद एक हो रहे हत्याओं की जांज करता है फिर आती है अगनिपत इसकी देखता है और बड़ा होकर डॉन के खिलाप रतिसोत की तरलाश में रहता है तो दोस्तों ये वो दस फिल्मे थे जो मिथुन चक्रवती की थी आइमडी पर हाई रेटेड मूवी है मिथुन चक्रवती की अगर आपको मिथुन चक्रवती की फिल्मे देखना अच्छा लग जड़ी दाँ